दोस्तो आप सभी पर गड़ेश भगवान के खिर्पा बनी रहे कब है गड़ेश चतूर्थी 18 या 19 आखिर क्या है सुभ समय और महुर्त क्या है पूजा की बिदी सब कुछ बिस्तार से सही और सटी जानकारी देंगे आपको बस बने रहे ये वीडियो पर दोस्तो चैनल पर नए है तो चैनल को सस्क्राइब जरूर कर लें आपका सपोर्ट ही हमारी ताकत है चलते हैं दोस्तो वीडियो पर दोस्तो भादरपद माह के सुकल पच्छ की चतूरदर्सी तिथी से गड़ेश उत्सव की सुरुआत होती है गड़ेश उत्सव का यह पावन पर्व 10 दिनो तक रहता है वहीं अनंत चतूरदर्सी के दिन इस उत्सव का समापन होता है इस दोरान लोग धोल नगालों के साथ बड़ी ही धूमधाम से पप्पा को अपने घर लाते हैं गड़ेश उत्सव का पर्व हिंदू धर्म के प्रमुक तेवारों में से एक है आये जानते हैं मह के बारे में दोस्तों गड़पती बप्पा बुद्धी और सुबता के देवता है उन्हें बिग्न हरता कहा जाता है बप्पा का हर एक नाम अपने आप में चमतकारी माना गया है पैड़ारिक मानिताओं के अनुसार गड़पती बप्पा जहां भिरास्टे हैं वहां धन व इसे इस लाब देने वाला पर्व माना जाता है। आइए जानते हैं गड़ेश स्थापना का सुबसमय और महुर्त। गड़ेश स्थापना का सुबसमय 19 सितंबर 2023 को सुबह 11 बजकर 7 मिनट से दोपहर 1 बजकर 34 मिनट तक होने वाला है। आप आराम से बिधी बिधान से पुझा अर्चना कर सकते हैं। आइए जानते हैं पुझा की बिधी। गड़ेश जी की स्थापना करने से पहले पूझा इस तल को अच्छी तरफ साफ कर लें। फिर पूझा की चोटी पर पीला श कपडा बिछा कर गड़पती बप्पा को चौकी पर इस्थापित करें अब लोटे में गंगा जल भरकर एक आम के पत्ते या दूरवा लेकर गड़ेश जी पर छिड़काव करें अब उन्हें हल्दी चावल चंदन का तिलक लगाएं और बिदी बिधान से मिठाई, मोदक, फल, माला और वीडियो पसंद आया होगा, दोस्तों वीडियो को लाइक और सेयर करना न भूलें, स्री गड़े साइन नमहां